नमस्कार दोस्तों, GS recipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम Gupta पीरियड के प्रशासन और आर्थिक चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए पहले प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर ध्यानपूर्वक पढ़िए <clears throat> और सही उत्तर का चयन करिए। पहला कथन है कि गुप्त सम्राट जो है वह स्वयं के लिए दैवीय अधिकारों का दावा करते थे, तो यह कथन जो है यह बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है उनका प्रशासन नितांत केंद्रीकृत था, ये कथन गलत है। और तीसरा कथन बोल रहा है कि उन्होंने भूमिदान की परंपरा को प्रोत्साहित किया, तो ये बात बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक और तीन सही। Option number C is the right answer. Option number C is the right answer. इसके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि गुप्त सम्राट जो है वह अपनी दैवी उत्पत्ति में विश्वास करते थे तथा उन्होंने कई उपाधियां धारण कर रखी थी। ठीक है, कुछ उपाधियों के नाम आप नोट कर सकते हैं। एक गुप्त शासकों ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण कर रखी थी, महाराजा धीराज, इसकी उपाधि भी उन, उन लोगों ने धारण कर रखी थी। दूसरा परम भट्टारक, परम भट्टारक की उपाधि भी इन लोगों ने धारण कर रखी थी। तीसरा एकराट की भी उपाधि इन्होंने धारण कर रखी थी। उसके बाद चौथा परमेश्वर की भी उपाधि इन लोगों ने धारण कर रखी थी, परमेश्वर। ठीक है, ऐसी बहुत बड़ी बड़ी उपाधियां जो है यह इन लोगों ने धारण कर रखी थी। और गुप्त काल में प्रशासन का जो, अ, प्रशासन का विकेंद्रीकरण प्रारंभ हो गया था और गुप्त शासकों ने ही भूमिदान की परंपरा को विस्तारित किया था। मंदिरों तथा ब्राह्मणों को जो भूमिदान में दी जाती थी उसे अग्रहार कहा जाता था। ये क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार, नोट कर लीजिएगा। जो ब्राह्मणों को भूमि दे दी जाती थी उसे अग्रहार बोला जाता था। इस प्रकार की भूमि सभी करों से मुक्त होती थी तथा इनके ऊपर धारकों का पूर्ण स्वामित्व होता था। ठीक है, और एक ज-, जगह है जिसका नाम है पुंड्रवर्धन, पुंड्रवर्धन भुक्ति। यह एक जगह है गुप्त काल की। यह एक गुप्त काल का बहुत महत्वपूर्ण प्रांत था और यह उत्तरी बंगाल में स्थित था। कहाँ पर? यह उत्तरी बंगाल में स्थित था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? इस प्रश्न का सही जवाब होगा option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि पुंड्रवर्धन भुक्ति अवस्थित थी, कहाँ पर यह अवस्थित थी? यह अवस्थित थी उत्तर बंगाल में। Option number A is the right answer. मैंने बताया था यह उत्तर बंगाल में स्थापित थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि गुप्त साम्राज्य के पतन के विभिन्न कारण थे, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कारण नहीं था? तो जो पहला है हूण आक्रमण कारण थे, बिल्कुल सही बात है, हूण, हूण, हूण आक्रमण जो थे वह कारण थे। दूसरा कथन है प्रशासन का सामंतीय ढांचा था, बिल्कुल सही बात ये भी था। और उत्तरवर्ती गुप्तों का बौद्ध धर्म स्वीकार करना भी था, तो बिल्कुल ये भी बात सही है। तो सही आंसर कौन सा नहीं हो जाएगा? वो हो जाएगा option number D is the right answer. अरब आक्रमण की वजह से या इसका कोई क-, कारण इसके पतन का नहीं था। ठीक है, इस प्रश्न के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि गुप्तों के समय हूणों का आक्रमण हुआ था और गुप्त प्रशासन में सामंतवाद का बोलबाला था तथा बाद के शासकों ने तो बौद्ध धर्म तक स्वीकार कर लिया था, जिससे सामंजस्य जो है वह भंग हो गया था। परंतु जो अरब आक्रमण है उस समय नहीं हुआ था, इसलिए ये जो चौथा कथन है यह गलत है। मतलब क्वेश्चन के हिसाब से सही है लेकिन कथन ये गलत है। और सामंतवाद के विकास तथा शिल्प और व्यापार के पतन के कारण गुप्त काल में नगरों का पतन हो गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? इस प्रश्न का सही जवाब है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि नगरों का क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी? तो किस काल की यह एक महत्वपूर्ण विशेषता थी? यह गुप्त काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी। Option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि प्राचीन भारतीय गुप्त राजवंश के समय के संदर्भ में नगर घंटशाला, कदूरा तथा चौल किस लिए विख्यात थे? ये जो विख्यात थे ना, यह विदेशी व्यापार करने के लिए ये विख्यात थे। Option number A is the right answer. Option number A is the right answer. इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि गुप्त काल में जो है वह अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रचलन में था और विदेशी व्यापार बंदरगाहों के माध्यम से होता था। और गुप्त काल के कुछ प्रमुख बंदरगाह भी थे, उनके नाम आप नोट कर सकते हैं। पहला प्रमुख बंदरगाह था घंटशाला। क्या था नाम था उसका? घंटशाला। दूसरे बंदरगाह का नाम था कदूरा। क्या नाम था? कदूरा। तीसरे का नाम था चौल बंदरगाह। चौथे का नाम था माले बंदरगाह। कौन सा? माले बंदरगाह। पांचवा नाम था कल्याण बंदरगाह। कौन सा? कल्याण बंदरगाह। छठवां जो है भृगु कच्छ बंदरगाह। भृगु कच्छ बंदरगाह। ये सब इंपॉर्टेंट बंदरगाहों के नाम थे। इन्हीं बंदरगाहों के माध्यम से देश एवं विदेश में व्यापार जो है वह संचालित होता था। इसी तरह एक माप की इकाई थी, एक माप की इकाई थी कुल्यावाप। क्या नाम था? कुल्यावाप। एक और भूमि मापक की इकाई थी जिसका नाम था द्रोणवाप। द्रोणवाप। अगर ये पूछ लिया जाए कि यह क्या थी, यह भूमि माप की एक इकाई थी जिसका प्रयोग मुख्यतः जो है गुप्त काल में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या था? वह था option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि भारत के इतिहास के संदर्भ में कुल्यावाप तथा द्रोणवाप शब्द जो है यह क्या बताते हैं? यह जो है यह भूमि माप बताते हैं। क्या? Option number A is the right answer. Option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि ध्रुवाधिकारिक का क्या अभिप्राय है? इसका जो अभिप्राय है या धान्य में राजा के अंश का संग्रह करने वाले अधिकारी जो होते थे वही ये होते थे। Option number B is the right answer. इसके बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए आप। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि गुप्त काल में भूमि कर संग्रह करने के लिए ध्रुवाधिकरण तथा भूमि आलेख को सुरक्षित करने के लिए दो पदाधिकारी थे जिनका नाम क्या क्या था? एक का नाम था महाचपटलिक, मैं नाम लिख देता हूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा, महाछपटलिक, और दूसरे थे कर्णिक, दूसरे थे कर्णिक। ये दो नाम के पदाधिकारी जो है वो होते थे। और न्यायाधिकरण नामक व्यापारी जो होता था वह भूमि संबंधी विवाद, विवादों का निपटारा करता था। आप इसका भी नाम नोट कर सकते हैं, न्यायाधिकरण। न्यायाधिकरण नामक जो व्यापारी होता था वह भूमि संबंधी विवादों को निपटाता था। और गुप्तकालीन भारत में दो पदनाम थे, एक महत्तर, एक महत्तर और एक पटलिक, पटकिल। ये पद नाम जो था वह ग्राम मुखिया के लिए प्रयुक्त होता था, ये दो, महत्तर और पदकिल। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि गुप्तकाल में भूमि कर संग्रह से संबंधित जो अधिकारी थे वह कौन थे? वह थे ध्रुवाधिकरण। Option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि गुप्त काल के दौरान भूमि के रिकॉर्ड की सुरक्षित देखभाल के लिए जिम्मेदार अधिकारी जो है वह किस नाम से जाना जाता था? वह कर्णिक के नाम से जाना जाता था। Option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि गुप्तकालीन भारत में महत्तर और पटकिल पदनाम किनके लिए प्रयुक्त होते हैं? यह जो नाम है यह किनके लिए प्रयुक्त होते हैं? यह ग्राम मुखिया के लिए प्रयुक्त होते थे। Option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से एक की अन्य तीन से भिन्न गुणार्थकर्ता जो है वह किससे है? वह है भुक्ति से। Option number C is the right answer. इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि जो भुक्ति था वह गुप्तकालीन प्रांतों का नाम अथवा शासन का एक भाग होता था और गुप्तकाल में भुक्ति या प्रांत के प्रमुख को उपरिक महाराज, नाम नोट कर लीजिए, उपरिक महाराज कहा जाता था। किनको कहा जाता था? गुप्त काल में भुक्त या प्रांत के प्रमुख को उपरिक महाराज कहा जाता था। और स्कंद गुप्त ने एक, एक आदमी था जिसका नाम था पर्णदत्त, जिसका नाम क्या था? पर्णदत्त। स्कंद गुप्त ने पर्णदत्त को सौराष्ट्र प्रांत का प्रांतपति बनाया था और सौराष्ट्र जो है वह गुप्त साम्राज्य का एक प्रांत था। और गुप्त काल में ही भाग तथा बलि राजस्व, भाग तथा बलि, यह जो दो थे यह राजस्व के स्रोत थे। और क्या महत्वपूर्ण तथ्य? महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि पुंडवर्धन जो एक प्रांत मैंने बताया था, पुंडवर्धन से प्राप्त अभिलेखों में नगर प्रशासन में नगर श्रेणी, इसका मतलब होता है निगम का प्रधान, तथा सार्थवाह मतलब व्यापारियों का नेता, इन सब का उल्लेख जो है वह उसमें मिलता है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि गुप्त काल में प्रांतपति किस नाम से जाने जाते थे या किस नाम से जाने जाते थे या उपरिक महाराज के नाम से जाने जाते थे? Option number A is the right answer.
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि भाग और बलि जो ये दो थे ये क्या थे? या राजस्व के स्रोत थे। Option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? बड़ा सा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन है कि गुप्त काल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, तो देखिए कौन कौन सा कथन सही नहीं है। पहला कथन है इस काल में बलात् श्रम विष्ट पहले की तुलना में अधिक प्रचलित हुआ, ये बिल्कुल सही बात बोल रहा है। दूसरा कथन है कि विष्णु पुराण के एक उद्धरण में निर्विष्ट है कि प्रयाग तक गंगा से लगे सभी भूभागों पर गुप्त वंश का आधिपत्य था, बिल्कुल सही बात कह रहा है ये। तीसरा बोल रहा है कि महरौली शिलालेख यह इंगित करता है कि चंद्रगुप्त बंगाल में शत्रुओं के राज्य संघ के विरुद्ध लड़ा था और उसने पंजाब में भी एक अभियान का नेतृत्व किया था, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। और चौथी बात बोल रहा है कि गुप्त साम्राज्य का, सॉरी, चौथा कथन बोल रहा है कि सौराष्ट्र गुप्त साम्राज्य का हिस्सा नहीं था, ना ऐसा नहीं था, सौराष्ट्र जो है वो गुप्त का हिस्सा था। तो यही इसका सही आंसर हो जाएगा। Option number D is the right answer. Option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि नगर प्रशासन के प्रसंग में नगर श्रेष्ठी एवं सार्थवाह का उल्लेख जो है वह निम्नांकित स्थान से प्राप्त गुप्त अब अभिलेखों में मिलता है। कहाँ से? तो मैंने नाम बताया था, एक प्रांत था, उसका नाम क्या था? उसका नाम था Pundravardhan. Option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि सामंत प्रथा प्राचीन भारत के किस युग में व्यापक रूप से फैली? किस युग में व्यापक रूप से फैली? वह फैली गुप्त काल में। Option number D is the right answer. Option number D is the right answer. इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि सामंतवाद का जो अंकुरण है वह सातवाहन शक कुषाण काल में हुआ था तथा राजपूत राजपूत काल तक आते आते यह समाज में पूर्णतया प्रतिष्ठित हो गया था। और सामंतवाद का सबसे अधिक विकास जो है वह गुप्त काल में हमें देखने को मिलता है। और सामंत शब्द का जो अर्थ है वह जो कौटिल्य जी जो थे उनके अर्थशास्त्र में स्वतंत्र पड़ोसी के अर्थ में किया गया है। और सर्वप्रथम अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र में इस शब्द का प्रयोग किया है। इस शब्द का प्रयोग जो है वह जागीरदारों के लिए किया है। और गुप्त काल में ब्राह्मणों व मंदिरों को कर रहित कृषि भूमि अनुदान में दी जाती थी, जिसे मैंने नाम बताया था उसे ब्रह्मोदय कहा जाता था। उसे क्या कहा जाता था? ब्रह्मोदय कहा जाता था। इस काल में मंदिरों व ब्राह्मणों को सबसे अधिक भू अनुदान दिया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number D is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि किस किस शासक वंश ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था? तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है option number A is the right answer. Option number A is the right answer. इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि भूमि अनुदान की परंपरा की शुरुआत जो है वह सातवाहन काल में हुई थी, किंतु गुप्त काल में आते आते मंदिरों और ब्राह्मणों को सबसे अधिक भूमि एवं ग्राम अनुदान दिया जाने लगा। आगे चलकर हर्षवर्धन जो थे, हर्ष के काल में प्रशासनिक क्षेत्र में भी भूमि अनुदान जो है उसकी शुरुआत भी हुई थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer.
Option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि गुप्त साम्राज्य द्वारा निम्न में से किन्हें कर रहित कृषि भूमि प्रदान की जाती थी? किन्हें प्रदान की जाती थी या ब्राह्मणों को प्रदान की जाती थी? Option number C is the right answer. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? बड़ा सा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। गुप्त राजवंश के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कथन पढ़िए। पहला कथन है कि कुमारामात्य सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी थे तथा घरेलू प्रांतों में वे राजा द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नियुक्त किए जाते थे। तो यह जो है, यह कथन बिल्कुल सही है। दूसरा कथन बोल रहा है कि गाँव के मुखिया का महत्व खत्म हो गया तथा उसकी सहमति के बिना भूमि का लेन देन जो है वह शुरू हो गया था। तो यह कथन जो है बिल्कुल गलत है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि गुप्त काल में एक राजा हुए थे जिनका नाम क्या था? जिनका नाम था कुमारामात्य। इसमें लिखा हुआ है कुमारामात्य। कुमारामात्य राजा द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नियुक्त किए जाते थे। ठीक है, ये साम्राज्य के सबसे बड़े अधिकारी होते थे, जो आधुनिक, जो अभी के जो आईएएस होते हैं ना, आईएएस वर्ग के पदाधिकारी के भांति ये होते थे। उन्हें राजा अप, उनके अपने ही प्रांत में नियुक्त करता था। शायद उनको नगद वेतन मिलता था, हमें ये भी पता चलता है। और एक स्मृति है जिसका नाम है कात्यायन, जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है कात्यायन। कात्यायन स्मृति में इस बात पर बल दिया गया है कि आमात्यों की नियुक्ति जो है वह ब्राह्मण वर्ण से होनी चाहिए। और क्या महत्वपूर्ण तथ्य है? महत्वपूर्ण तथ्य यह भी है कि गुप्त प्रशासन की सबसे छोटी इकाई जो है वह ग्राम थी, और ग्राम का जो मुखिया होता था वह ग्रामिक या ग्रामपति या महत्तर जो है यह कहलाता था। उसकी सहायता के लिए ग्राम सभा भी होती थी और ग्राम में भूमि का लेन देन बिना उसकी अनुमति के नहीं होता था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या था? इस प्रश्न का सही जवाब था option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि कथन और कारण दे रखा है। कथन बोल रहा है कि प्राचीन भारत में सामंती व्यवस्था का अभ्युदय सैनिक अभियानों में देखा जा सकता है, और गुप्त काल जो कारण है वह है गुप्त काल में सामंती व्यवस्था का पर्याप्त विस्तार हुआ था। तो जो ये कथन है ये भी सही है, कारण है ये भी सही है, लेकिन इसका ये सही एक्सप्लेन नहीं करता है। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? Option number B is the right answer. इसके बारे में अगर कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आप जानना चाहते हैं तो जान लीजिए। सामंतवाद का जो विकास है वह गुप्त युग की एक विशेषता मानी जाती है। यह बात सही है, परंतु इसके विकास के सारे उपकरण जो हैं वह इस युग के पूर्व ही देखे जा सकते थे। भारत में हमें सामंतवाद का अंकुरण जो है वह शक तथा कुषाण काल में, कौन से? शक तथा कुषाण काल में ही हमें दिखाई पड़ने लगा था। प्राचीन भारत में प्रांतीय शासकों की सामंती व्यवस्था का विकास जो है वह कई कारणों से भी हुआ था। इसमें सर्वप्रमुख जो कारण है, एक केंद्रीय सत्ता द्वारा विस्तृत भूभाग पर नियंत्रित स्थापित करना, यह कारण एक संभव हो सकता है। केंद्रीय शक्ति की निर्बलता ने समाज में प्रभावशाली व्यक्तियों का एक ऐसा वर्ग तैयार कर दिया जिसके ऊपर स्थानीय सुरक्षा का भार आ गया और सामंती व्यवस्था में क्षेत्रीय सामंत अपने केंद्रीय सम्राट के प्रति अपनी स्वामी भक्ति को विभिन्न अवसरों पर उपहारों तथा करों की भेंट के द्वारा व्यक्त करते थे। और भारत में सर्वप्रथम यूनानी आक्रमणकारी सिकंदर ने विजित भारतीय प्रदेशों में सेनापति फिलिप की नियुक्ति की। सेनापति किसकी नियुक्ति की? सेनापति फिलिप की नियुक्ति भी की थी। इसके बाद प्रायः सभी शासकों ने अपने अपने विजित क्षेत्रों में प्रांतीय शासक जो है वह नियुक्त कर देते थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number B is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? किस प्रकार भूमि को अपहृत कहा जाता था? तो यह जो कहा जाता था वह बिना जोती हुई जंगली भूमि को कहा जाता था। Option number A is the right answer. Option number A is the right answer. इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि गुप्त काल में आर्थिक उपयोगिता के आधार पर भूमि को, भूमि का जो वर्गीकरण है वह पांच भागों में वर्गीकृत किया गया है इसको। ठीक है, पहला है क्षेत्र कृषि योग्य भूमि, ठीक है, और दूसरा है आपका वास्तु। वास्तु का मतलब होता है वास करने योग्य भूमि। तीसरा है चारागाह। चौथा है अप्रहत। अप्रहत का मतलब होता है ऐसी भूमि जो जोतने योग्य नहीं होती। और लास्ट है खिल्ल। खिल्ले का मतलब होता है जंगली भूमि। जो पांचवा है खिल्ल। खिल्ले का मतलब होता है जो जंगली भूमि होती थी। ठीक है, और महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि गुप्त काल में किसान जो है वह भाग तथा भोग, किसान जो है वह भाग तथा भोग, इन दोनों के अतिरिक्त जो है एक कर और होता था जिसका नाम था उद्रंग कर। ये तीनों कर भी ये चुकाते थे और यह मुख्यतः जो है वह भूमि कर ही होता था। इसी तरह विष्टि एक और कर है, विष्टि या बेगार राज्य के आय का एक प्रमुख स्रोत था जिसे एक प्रकार का कर भी माना जाता था। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? वह है option number A is the right answer. Okay, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन उद्रंग कर चुकाते थे? तो कौन ये चुकाते थे? ये चुकाते थे किसान। Option number C is the right answer. यह कर जो है वह किसान चुकाते थे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि गुप्त काल के दौरान भारत में बलात् श्रम विष्टि के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ये जो कथन सही है पहला ही कथन सही है। ठीक है, option number A is the right answer. इसे राज्य के लिए आय का एक स्रोत जनता द्वारा दिया जाने वाला एक प्रकार का कर माना जाता था। Option number A is the right answer. और आज के अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अंतिम प्रश्न क्या है? मिलान वाला प्रश्न है, तो देख लीजिए क्या क्या है। देवपुत्र जो है यह रिलेट किससे करता है? देवपुत्र जो है यह रिलेट करता है राजकीय उपाधि थे, तो पहले का हो जाएगा तीन।
फिर उसके बाद जो गौलमिक है, गौलमिक जो है यह राज्य कर्मचारी से रिलेट करता है, बी का हो जाएगा फोर। उसके बाद जो कुल्यवाप है, कुल्यवाप जो है वह भूमि मापक इकाई होता था, तो एक हो जाएगा। और जो लास्ट आहार होता था वह एक प्रशासनिक इकाई होता था, ये दो हो जाएगा। चौंतीस बारह जिसमें हो वही सही आंसर है, option number B is the right answer. Okay, तो ये जो सीरीज चल रही कैसी लग रही है आपको प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, और चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।